सामरथ ने चवन निवास में अपनी प्रविष्टि को चिन्हित किया जहां वह केवल तलाक पाखी में आए हैं और वहां नहीं रहे हैं। जब भवानी और निनाद उससे सवाल करते हैं तो वह चुप नहीं रहता है, जहां वह बताता है कि विराट और पाखी ने उसे कैसे धोखा दिया। इसके अलावा सामरथ ने साबित किया कि चवन हवेली में पाखी के रहने के पीछे असली कारण विराट है, न कि समरथ। समरथ ने विराट से इतनी बड़ी खबर छुपाने के लिए उनका सामना किया, जहां वह कभी उनके बीच नहीं आना चाहते थे। सामरथ साई और खुद के लिए बुरा महसूस करता है जो विराट और पाखी से फंस गया। साथ ही समरथ ने सई को प्रेम त्रिकोण में खींचने के लिए विराट से सवाल किया, जहां वह सिर्फ एक मासूम लड़की है। विराट क्या जवाब देंगे और अब वह भारी समस्या का समाधान कैसे करेंगे, यह देखना वास्तव में दिलचस्प होगा कि शो में आगे क्या होता है। जब परिवार घर छोड़ने का कारण बताता है तो समरथ चुप नहीं रहता, लेकिन वह पूरी सच्चाई का खुलासा करता है। पाखी उस पल के लिए हिल गया जब समरथ ने खुलासा करना शुरू कर दिया कि कैसे उनकी शादी के बाद उन्हें किसी और के लिए पाखी के प्यार के बारे में पता चला। समरथ का चौंकाने वाला सच रहस्योद्घाटन चवन परिवार की गहराई को हिलाता है और वह न तो विराट और न ही पाखी को बख्शता है। इस बीच जो सच्चाई से काफी हैरान है वह भवानी के अलावा और कोई नहीं है, जो हमेशा सोचता था कि पाखी समरथ से प्यार करता है। भवानी इस प्रकार पाखी को रडार पर ले जाती है। जब समरथ उसे और विराट के प्रेम संबंध को उजागर करता है तो पाखी अवाक रह जाता है। भवानी सभी से झूठ बोलने और समरथ के लिए अपना प्यार दिखाने के लिए पाखी पर खुदाई करती है, जब वास्तविकता में वह उसके बाहर निकलने का कारण था। भवानी कैसे न्याय करेंगे और शो में आगे क्या होगा?